अधिक नई फिल्म को बढ़ाई और डानिक चन्द्री कीजे राजा राम चंद्री जी मरियादा पुरसुस्तम थे हर मर्थ को उन से सीख लेनी चाहिए है हम सब को अपनी मरियादा में रहना है कुछी बोलना है कुछी करना है तो दाइरे में आज मैं रुद शुद्रा दरक्षक का नाम है इसका अज पहला दिन है काम करें काफी अच्छा लग रहा है फिल्म के डिरेक्टर है प्रदूदी काफी मज़ा आया जबने कानी तुनाई तो इसके बहुत अच्छा लग और मैंने हां से दिया इसका की रधार है अब देख रह मज़े लगता है कि इस किरदार को लोग बहुत पसंद करते हैं जब भी रक्षा की बात आये तो मनुष बंटे को टाकर खड़ा कर दिया जाता है मज़े लगता है एक्जाम मही देता है जो पढ़ाई करता है और उम्हें पढ़ाई बहुत करता है इसे आज पढ़ाई के प इतना पता है फिचर की वह बहुत बड़ी हिरोई बहुत बड़ा पर अच्छा होगा इतने कहुंगा सभी हर इंसान यहां एक ख़वाहिस लिकर आता है देखे नवाद दिन सिद्धी जैसा बंदा जो सालो साल सब के सामने आता रहा पर किसी की नजर में नहीं है जंगल में नवाद दिन सिद्धी की थे सरफरोज में गी तो पर आप मैंसे जितने हैं ना किसी किसी आख नहीं नहीं देखा होंगे लिटरली अम्मी अब्बू सबका बदला लेगा अपना फैजल हां तो बदला लेने एक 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 खतम हो जाने के बाद बदला लेने के लिए फैजल आ लोगों में तालमेल बहुत अच्छा है रेगुलर पूदूसर है जो कंटिन्यू काम करेंगे आप लोग विश्ख करिए कि ऐसे प्रोडूसर इंडस्टी में आते रहें रेगुलर पूदूसर रहेंगे तो सबका भला होगा लोगों काम मिलेगा एक प्रोडूसर बन जाना कोई बड़ी बात पी होती है प्रोडूसर बन के थम जाना बहुत बड़ी बात है तेरे वे आदमी है कहानी पर काफी पकड़ है डिरेक्शन काफी मजबूत है कुछ कर कुछ कर गुजरने का जज़बा है बहुत आज़ी जैने है एक बहुत बड़े वेवस्ते काम कर गया आप क्या करने से आपकी कंपनी में के काम कर गूप ने शुरू किया था गंदेगानों को बन करानी पर क्या हुआ कहता है कोई मुहिम चलती है तो चल जाती है शुरूआत हमने की थी हम अकेले ही चले से जानवे मंजिल मगत आप को बताना पड़ता है की भई आम है यह तो हमने बता दिया अच्छा है यह बुरा है यह घंदा है और पबनीक और समस्दार रहे साजी कोई पढ़े होते हैं को कड़े होती तो पढ़े से जदा कढ़ा तेज हो तो सबकी समझ में आ गया कि गंदगी क्या है और सारे लोग प अब दिखेंगे किसी नई मुहिम पर काम करेंगे, जब मुझे लगेगा कि कोई चीज गलत है, फिर वही उमंग जग जग जएगी, फिर कुछ करेंगे। पार्टी कोई भी हो, अच्छा होना चाहिए, अच्छा काम करेंगे। जिसरा दिनेश जी इंडस्ट्री के बहुत अच्छे मंजे हुए अभिनेता है, ऐसे ही राजनीती के अखले जी बहुत बड़े नेता है। तो दिनेश जी के लिए ये बहुत मुश्किल वाली घड़ी है। अखले जी बहुत बड़ी हस्ती है। राजनीती में उनको हरा पाना बहुत मश्किल है। मैं जूटा सपोर्ट किसी का नहीं करता है। पर एक अभिनेता होने के नाते अखले जी से मेरी मुलाकात हुई नहीं। जो मुझसे पहले मिला है। कहीं न कहीं दिनेश जो है मेरा दिल का रिष्टा है बहुत काम के आमने साथ में। बहुत प्यार करते हैं वह मुझे। तो फर्स्ट प्रिर्टी तो मैं उनको दूँगा। बाकि जिस दर मेरी अखले से मुलाकात हुई और मुझे लगा कि इन से जादा वो मुझे प्यार करते हैं। तो हूँ सकता आगे मेरा मिलाने कुछी मुझे। कि आप समाजवादी पार्टी जोइन करें। मैं पार्टी क्या मैं तो जन्ता पार्टी जोइन करके बैठा हूँ। अपना अलरडी ग्रूप है MRP ग्रूप। ठीक है, Most Respected Persons Group, अज़दारों का ग्रूप। अब इस पर कीचड कितना भी से को क्या फरक पड़ता है। सक्से पाले हुमारे सारे बोट तुभी समाजवादी तुम्हें वह सार बना करें। और हुमारे प्रूप। आपको ठाई से बना चालवाँ कि बिलाए और उनको काम दिये। अब बहुत अच्छा काम है। इसमें मैं लिगेटिव करना हूँ। मैं लिडिलन है मिरा। फिल्म जैसे की नाम आप देख रहे होगा। तो बहुत अच्छा मौनोजी के साथ पहली बार काम करने जा रहा हूँ। मैं अच्छा लग रहा है यहां के। आपकी जानत चाहिए पॉल्टिकल मौल है। आपकी सपोर्ट की बात आएगी। तो आप किसे सपोर्ट करें इसमों होगा। तो आपकी सपोर्ट की बात आएगी। तो मैं दिनेशलाल का सपोर्ट कर रहा हूँ। क्यूंकि भाई हमारे सूपरिश्चार है और बोज़तुरी से हैं। और मुझे पूरा यकीन है कि वो जीतेंगे। जीतेंगे इसलिए कि उनका जो बात करने का काम करने का बहुत चारा तरीका है और बहुत अच्छे इंसान है। राजिनीती से दूर थे। अब अगर आए हैं तो अच्छा ही काम करेंगे। कि इसके पहले हम इलहाबाद के एक मैंने देखा था मैं बहुत छोटा था। बहुरा जी का जब अमिताब बच्छा सुपरिस्टार्ट हुआ करते थे उस तेम पे। तो बहुत बुरी तरह राया था। उसके बाद रूता तो कैरियर रिखा तो बहुरा जी का। तो सेम वही पोजिशन चल रही है भी इसके दिनेशलाल का। तो हंडेट परसंट जीतेंगे और समाज बादी भड़ी का मैं नहीं बोल सकता हूं बट दिनेशलाल जो है जितनी के यहां से और अखिलेद भाइद हो उनको हरना यास। दबे उचले युवेक की कहान ही है जो अन्याई के खिलाफ लटता है अपने हक को समझता है समाज को लिया दिलाता है और आज के समाज में आज के वारत में ऐसे ही नोजवानों की जुरुत है और वो वास्ता में यह साबित करता है कि इम्मत हो तो कुछ भी किया जा सकता है और समाज को बदला जा सकता है अपने हकी लड़ाई लड़ता है, लोगों की रक्षा करता है, ब्रिष्टाचार से लड़ता है, इसलिए ये इस्टोरी उस पर बेज है इस शूटिंग कब तर चलेगी, कहां कहां और होने वाली है? शूटिंग एक ही दिन है यहां पर दो, और बाद में गोरकपुर में शूटिंग होगी, फाइनल फूल एंड फाइनल जी और बाकिया आपके जो सायोगी है, और आप साथ के जो है, क्या कहला चाहिए सब्सक्राइब तो हमारे दूबेजी है, यह हमारे प्रेजन्टर है, हमा इन का बिजा नहीं है, और भी आगे बनाने वाले है, बहुत बड़ी कंपनी बनाने वाले है, तो बहुत अच्छी है, तो यह सर्ण ने उता कि आपने मारवारी दूमराश किया था, मैंने मारवारी जेप रास्तान में बनाई थी, भावराब आप आपने कदम रख दी आ है तो कंटिनु मनाते रहेंगे? इनका बिजा पर देख देख दिख दिख दो जो बड़ी टीम है, और क्या सुखामना देना चाहेंगे, और किस तर सपोर्ट आपके जो मिल रहा है, आपके सपोर्ट का करके? मुझे भी अच्छा लग रहा है, लोगों का प्यार पाके, खासकर के बोजबुरी समाज के प्यार वाद के अच्छा लग रहा है, और फिर ख्या बोलू, आगे बठेगा ताम. सर, दर्शमस कुछ कहना चाहेंगे इस फिल्म को ले करके? किस बारे में? हमारी सोच यह थी इस फिल्म को बनाने के लिए कि हम समाज को एक मैसेज देना चाहते थे, कि एक दलित यूवक पर लिखकर किस तरह समाज को बदल सकता है, और इस फिल्म के मात्यम से हम यह बताना चाहते हैं, कि एगर हिम्मत हो, पड़ा लेका है नौजवान हो, तो अपन हमें हक के लिए लड़ सकता है, ब्रिष्टाचार के विर्दू लड़ सकता है, समाज के लिए दबे कुछ लिए लोगों के लिए लड़ सकता है, और नया समाज बना सकता है, और आज हमारे नए भारत को ऐसे यूवकों की जुरूत है, तो राजकोपुर शाही के प्यार भ तो फिलाल तो मैं ये शुब कामना देने के लिए आपर आया हूँ आगे की बात भी पता नहीं है सर आप क्या कहना चाहेंगे तो मैं आप सभी लोगों को नमशकार कहुआ तो अच्छी फिल्म है भी इसी कहान ये अच्छी बता है भी चोहन साम ने अब देखो अभी तो फिलाल आये हैं तो हो सकता है शायद इस फिल्म में एक इस दाबने इस फिल्म का प्लोगों से यही कहूँआ जो भी दर्शक इस फिल्म को जितना हो सके आप अपना प्यार दुलार दीजिए काफी अच्छी फिल्म बनेगी है इसी कहानी बहुत अच्छ अब इस तक नाम है और सभी भुषकूरिया समाज को पड़ाम करता हूं सभी मीडिया कर्मियों को नमस्कार करता हूं मैं सुर्या शर्मा यह जो शुद्रा मोवी का टाइटल है बहुत ही खुशूरत टाइटल है इसके डारेक्टर प्रदीपार शर्मा जी है रेडिउसर च रखा गया इस मूवी में एक दो पॉजिटिव रोल है जो एक मनुजी बेकर रहे हैं मैं कर रहा हूं तो मुझे इस बात की खुशी है कि मैं इस पार्ट आफ मूवी का एक चोटा सा अंग हूं और बैतरीन मूवी बनेगी क्योंकि प्रदीप जी कि इसकी पहले मैंने एक होता लग है साउथ पैटर रखने की कुशिश करते हैं और बोच्पुरी में आज के समय में जरूरत है इन सब मूवियों के तो मुझे तो मैं तो बहुत खुश हूं कि मुझे प्रदीप जी के साथ काम करनेगा मुला मौका शतीच जो दूबे जी जो मेरे बड़े भाई है इसमें अभे सिंग जी का बहुत बड़ा रोल रहा है और मैं उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे सलेक्ट किया इस मूवी के लिए और चौहान जी नो डाउट और मैं चाहूंगा कि बोच्पुरी में एक बहुत अच्छा कॉंसेप्ट जैसा ये प लोग पिचर हिट नहीं दे सकते हैं या बहुत अच्छा काम नहीं कर सकते हैं मौका मिलने की बात है जब मौका मिलेगा तो हर बंदा अपने टैलेंट को दिखाने की कोशिश करेगा और सबसे इंपॉर्णेट आप लोगों के लिए था इंक यू सो मच क्योंकि आपी के जिसे आप हाइलाइट करते हैं तो मैं दिल से शुक्रिया करूंगा मैं ओल या मीडिया गर्मियों को यहां सभी दोस्तों को थैंक यू सो मच भाई लव यू और अपना ख्याल रखें मैं किरदार कैसा है कि मानसिकता है लोगों की आज के समय में जैसे जातिवाद का एक ब पूछने का तो बात नहीं किरिदार खुल के तो नहीं कह सकता हूं कि कॉंसेट बहुत सुंदर है और शुद्र सब्द से आपको पता चलता होगा कि एक जातिवाद और एक कैसे समाज बढ़ता जा रहा है उसी को कॉंसेट को लेके बनाया जा रहा है आपको स्टोरी बाहरह देखिये धमाल मुझे और मनोजी को कारे करना है अपना घ्रमाल मचायेंगे इच चाहिंद जी और गदारमाल और कुशिश करेंगे अपने ओडियंस को इंटेटेन करने की तैंक यू साथ मैं फोर्थ मुवी कर रहा हूं सर के साथ और मुझे ऐसा लगता है कि में विलन के साथ में कर रहा हूं बहुत अच्छे हैं और एक पॉलाइटली इन बंदा जब एक सीनियर जब आपके साथ एक प से उपर हूं परन्तु वह इतना प्रेम रखते हैं लोगों के साथ मेरे साथ या इवेन मैं तो चलिए एक मैं उखर रहा हूं वह एक स्पोर्ड वोई के साथ भी रिलेशन रखना मिंटेन रखते हैं जितना एक हीरो या एक बड़े गिरिदार के साथ मैं शिश के लिए बह शबसे सब्सक्राइब करें अगे बढ़े बढ़ें बढ़ेंगो तक मेरी सब्सक्रास करते हैं ने मेरी तारिफाज करते हैं ने मातर से बढ़ता मिए सबसे पहले तो सभी को राम नौमी की धेर सारी शुब कामना है और एक्षुली मेरी दो-तिन फिल्में हैं जो इसी गेटप में हैं और भोछपुरी की फिल्में वन सिटूल में बहुत कम बनती हैं तो उनका सिटूल रुका हुआ इस वज़े से इस गेटप के चकर में दो-ति भोछपुरी फिल्म आज की दिन बन रही है 90% साफ सुतरी फिल्में बनने शुरू हो चुकी है और इससे हमारी जो फैमली वर्ग है वो फिल्में देखने आएगी जिससे हमारे फिल्म को फायदा होगा जिससे भोछपुरी इंडस्ट्री को फायदा होगा तो मैं सबसे देनेंगी और सब को काम मिलेगा जाहूंगा कि एक्चली पॉलिटिक्स से मेरा कोई लेना देना नहीं है ज्यादा मैं समझ भी नहीं पाता हूं लेकिन बस इतना बोलूँगा कि कोई भी नेता अगर बड़ी-बड़ी बाते बोलता है तो उसे बोलने की जरूत नहीं है उसे क काम का है जो हमारे फायेखा सोचें ना कि अपने फायेखा शेम को ल करके क्या कहने चाहिताएं दर्शों से लिए आप ऐस्पुरी बेढ़े तया मैं बंगल्कुल नहीं हो तो लोग खुद बखुद अच्छी फिल्मे कि आए ताकि आप आवाज उठापाए इससे भोचपुरी इंडस्ट्री को एक नया आयाम मिलेगा भोचपुरी इंडस्ट्री हमारी आगे बढ़ेगी जिसे हम सब को फाइदा होगा यही कहूंगा अपने दर्शकों से कि अपना प्यार और दुलार बनाये रखिए हम नए कल कारों के आपके प्यार की जरूरत है क्योंकि जो ऑडियंस ही होती है जनता जनार्दन और वही हमारे लिए भगवान है तो मैं सभी अपने ऑडियंस और अपने प्यारे दोस्तों से कहूंगा कि फ्लीज भोचपुरी इंडस्ट्री को थोड़ा सा आप लोगों का प्यार और दूलार किया होशकता है आप लोग प्यार अपना बनाये रखें और नएक अलाकारों पे भी आप अपना प्यार बनाये रखें धन्यवाद सवर प्रतम तो मैं समस्त भोचपुरिया समाज को सभी दर्शकों को राम नौमी की हार्दिक शुप कामनाये देता हूँ आपकी चैनल के माध्यम से और आज इस फिल्म का जो मुहूर्थ है चुद्रा चुद्रा ही नाव है ना चुद्रा फिल्म का जो मुहूर्थ है यह हमारे मित्र निर्देशक श्री प्रदीव शर्मा की फिल्म है अभी इस फिल्म के इस आज मुहूर्थ के पहले अभी हम लोग कुछ दिन पहले एक फिल्म हम शूट कर किया है वादा करले साजिना जिसे महादिवा क्रिएशन के 92 अभी तक मेरी भूमिक आसपस्ट नहीं किसमें मैं क्या कर रहा हूं फिल्हाल भी मैं यहां पर इनको शुब कामना देने के ले आया हूं मैं क्या कर रहा हूं यह मुझे भी महलूम नहीं वादा कर ले साज नहीं कर रहा हूं तो बैस्तता ज्यादा होनी वज़ा से इस अन एक्टर मैं भी फिल्में नहीं कर पा रहा हूं क्योंकि जब तक इसको अधिक कम्प्लीट करके रिलीज ना कर ले तब तक कहीं हो करने जाएंग तो फिर यह फिल्म का जो मेरा कुछ लोग कमाने के लिए बनाने का अच्छे सब्जेक्ट सामाजिक फिल्म है पारिवारिक फिल्म है जिसे आप पूरे परिवार साथ देख सकते हैं तो बड़ा बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमारे उपर तो इसके लिए मैं भी फिलहाल कोई फिल्म शूट नहीं कर रहा हूँ यह फिल्म है यह फिल्म कम्प्लीट करने बादी में कोई फिल्म करोंगा अगर जून लास्ट तक रिलिज कर पया तो ठीक है नहीं फिर माता रानी करपा से नवरात्तरी में रिलीज करूँ तो कहानी टीनेज लवी स्टोरी है बहुत सारे उतार चड़ा हुआ है हिरो पंडित का लड़का है कल्चलर डिस्प्यूटेट जो होते हैं आपस में पडोस में रहने वालों के बीच में जो छोटी मोटी चीज़ों के लिके जो लड़ाईयां होती है खान पान कोई से मल पंडित जी शाकाहारी है और जो बंगाली फैमिली है आप भी जानते बंगाल के परिवेश में मचली और माच भाद बढ़ा फेमस है उसकी बिना उनका भोजन पूरा नहीं होता है तो उस सब चकर में छोटी मोटी नोग जो की बीच में कहानी आगे बढ़ती है बाद में क्लामिक्स आते थे बहुत ही रोचक क्लामिक्स मैं उसको अभी रिवील नहीं क हैं बहुत सारी लोग वीडियो अपलोड कर रहे हैं फेस्बुक पर गालियां दे रहे हैं हमारी इंडस्टी के लोगों को तो बड़ा चुबता है यहां पर तो हमने कहां प्रयास करते हैं बाकी अब दर्शवों की च्छा अगर उन्होंने प्रोतसाहन दिया तो आगे फिर ऐसी फिल्म बनाने का मैं प्रयास करूँगा अगर फुक्साहन नहीं मिला तो एक्टिंगी दुकांचल ली एक्टिंग करें तो आप जाती बाद कर रहे हैं लेकिन रियल में अभी चनौं का महौले इसमें क्या कहने चाहें नहीं है आप आपने उसको अलग जाती बाद नह पर जाती बाद करते हैं तो खास करके यह जो चुनाओं है यह बहुत अहम है हर एक नागरिक के लिए भारत के जितने भी नागरिक हैं बहुत अहम है मैं तो यह कहूँगा जितने भी लोग हैं ओट जरूर करें और सोच समझ की करें मैं अभी मेडिया सामने मेट नहीं बोल सकते किसको ओट करें लेकिन आप सब समझ रहे हैं कि किसको ओट करना चाहिए जात इगत इस्तितियों से उपर उठके देश हीत में सोचना पड़ेगा बहुत सारे लोग कुछ बोल है कि भोशपुरी इंडस्टी के लिए बड़ी अच्छी बात है कि हमारे निरहुआ भाई को BJP ने टिकट दिया हुआ है अभी अखलेस यादो के सामने उलड रहे हैं तो कहीने कहीन सी हमारे भोशपुरी इंडस्टी फिल्म इंडस्टी के लिए बहुत बड़ी बात है अंतरास्टी अस्तर पे भोशपुरी चर्चे में है क्योंकि अखलेस यादो इंटरनेशनल लेबल के नेता है अब उनके सामने अगर दिनेस लाल यादो निरहुआ को उतारा गया है कि निसन देह मतलब भोशपुरी समाज के लिए बहुत इगड़ को पविशय है और एक कलाकार एक फिल्म इंडस्टी जुड़ा होने के नात्ते मैं जरूँ अपील करूँगा वही हमारी विरादरी से हैं तो दिनियस लाल यादो जी को आजम गड़ की जनता उनको प्यार दे उनको वोट दे उनको जिता है वो मुझे लगता है आजम गड़ के लिए अच्छा होगा और देश हित में भी अच्छा होगा तो निसंदे अब आप समझी गयों में ख्याश अब या कांशा देख है वहारी फ्लिम की शुटिंग चल रही है मतलब हमारी फिल्म की पहले गाने हो रहे हैं उसके बद हमारी शुटिंग होगी बद में हमारा डेट है अभी तो डारेक्टर से हमारे फ्री निये कि जो शुटिंग जल्दी लेके जा सके टाइम टाइम है शुटिंगे बहुत फ्री जजादा इंटोर नांसमांसर इतनी भी बहुत ही जाद है इतना एकसाइटेड हो रहा है काम करके अब भोट मजे आ रहे है हमको तो को आज टक मैंने इतना सिधा इंसान इतना भोला इंसान मतेने हर्दरर देका इने मतलब हचा आतरंगे द्लियत लेकिन पहले डारेक्टर ऐसे हैं कि एकदम सांत रहते हैं ना चिलाते हैं ना डाठते हैं ना बोलते हैं कुछ नहीं आर्टिस्ट अगर लेट हो गए तो प्यार से बोलने के कोई बात नहीं लेकिन काम इनका और इनकी जो यह वे अच्छा है ना वो मुझे बहुत अच्छा सब्सक्राइब अच्छा है और जो अगले विक से हम लोग इसका आउड़ शूट भी निकारेंगे जो अंगरपूर में किया जाएगा और अच्छा लूकेशन सब्सक्राइब कर देखें फिल्म की कहानी कुछ इंट्रिव्यू में बोलेंगे कुछ और बनता कुछ और है तो मैं कैसा चाहता हूं को बनाने के बाद बोलो आप लोको क्या बनाया में सब्सक्राइब सर शुद्धर च्छक जो नाम है वह आप समझेगे किस ब्यास पे जा रहा है और आप जो से मीडिया इतना टालेंट है कि किसी को बताने कि जो तो नहीं एक टाइटल से ही समझ जाते वर्पुरो चारों यह सब मिक्सम बसा लाए तो मतब मैं एक साइट नहीं ले जगे जा रहा हूं मतब अभी जो चल आए मतब दलीतों को पर अत्याचार और यह उसी बेस पे में कॉंटेन लेकर इस पे आगे बढ़ा हूं कितने गाने रहेंगे इसमें इसमें आठ गाने र जो केमरे के सामने आए और अच्छा काम करें अच्छा बात तुने और सबसे प्यार करें वही सबसे बड़ा इस्टार होता है और इस्टार तो देखे कर आए कि कुछ लोग बन जाते हैं कुछ लोग बनते बनते बन जाते हैं और आप जैसे हैं जो साथ दिते हों तो हमें स यह एक नोर्म पांच चेरे में ने जो करका इसा डाल दिया था बाटी अभी और कास्टिम इसका जिसमें पांच नहीं अभी हो सकते तो पंदर भी सोचेंगे कब तक इस तुम को लाने का अफ्ला है यह बोलना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि हर डिरेक्टर सुचता है कि मत अब यह डेट दे दूँ तो फिर आप पब्लिक भूने जाती है मैं अभी मैकिंग करने के बाद आप उनको बताओं का अच्छा रहेगा क्योंकि हमारी मुलाकात बार तीन चार बर तो होगी होगी अच्छा आप बता दीजी कि जो आज की गाने चले शुकुष गाने का बोल के और किस तरह की इस प्लमें अपने अग्शुली यह जो गाना है मुझे की इसकी बोल नहीं बता वस इतना बता है कि जो हमारे हीरो वह हमें छेड रहे हैं और उनके छेड़ गाने से मैं इतनी प अभी कर रहे ही ही तो अच्छा ही हो चए अच्छा अन् साहिछ और पूरी टीम के बार ना में इसकी आठात करेंगे मैंकाप दान depos मेंन हमारे camera manzITT यह थो जितने भी हमारे हे बहुत अच्छे संती से काम कर रहे है और छे-ल अच्छे थिपोस कौनग लिए भर्कूर इदम. वह सपट कर रहा है सर लेकिन सर मालम है कुछ बोलते हैं अट सान्थ रहते हैं सर हस्त उस तनेगम सीधे साधे संत इंसान है. वह संत इसले हैं रता कोई काम के फोकस रहता है कि वंदर हां काम अच्छा हो. गलते हो तो भी भी डाडते हैं यह इंसान ऐसे बुलते हैं अरे बच्चे भी हो जाएगा बाद में भी सीख रहे हो जाएगा इसमें क्या होता है कि मतलब हम लोग डाट एक होता ना कि होसला दो और आदमी काम अच्छा करके जाए और अच्छा मुवी बनेगे तो अच्छा आपको पता ही है और जल्दी स्टार्ट करने हो लें वादा कर ले साजना एक यूनिक फिल्म है मैं अभी तक इतना डारेक्शन किया हूँ उपिचर की बात ही अलग जैसे होता ना कि मतलब आपको अगर चॉइस दिया जाए तक इस पिच्छा को देगे तो मैं वादा कर ले इतना जरूर काओंगा कि उससी फिल्म के बनना मुस्किल है आप क्या कहना काहें कि आपकी को इने वाले हैं मेरी सफ फ्रस्ट फ्रीम है वीरो के वीर जो वर्ल वाइट कंपनी की थूर से मैं मुझे सपोर्ट मिलाता है जो मुवी की कि मैंने उसका टीजर और ट्रेलर करने वाले हैं अभी जो देखा जाएगा होगा लेकिन 26 अप्रेल यह तो पक्का डेटे अब मैं चाहते हूं आप लोग से हाल जोड़ी दर्शको कि आप लोग मेरी मुवी 26 अप्रेल को अगर रिलीज हो रही है तो आप लोग प्लीज जाके देखे वह शूट बहुत प्या आप लोग जरूर मुवी देखे और स्वांग देखे और इस्टोरी आप लोग अच्छी लगे तो प्लीज हमें अपना ब्लेसिंग दीजिएगा और विश्स दीजिएगा हमें सपोर्ट करिएगा ले तो मीडिया के सारी दर्शकों को नमस्कार इसमें मेरा एज लीड है औ जरूरा इस जरूरा इसमें दीजिए और इसमें दीजिए और इसमें दीजिए अब ही तक तो आप इसे तो मैंने सुनाए मैं कवी अच्छी है और उनसे मीरी फिर्स्ट मुला का था उस्ट एम हैं किसने गाने रहेंगे आपके साथ इसमें शायद तीन सौंग मेरे हैं तीन सौंग अकाइशा के हैं तुस्ट सेम सेम है क्या करना चाहेंगे जो फिल्म की जो शूट में शूट करते हैं फिर इसी वजह से हम लोग शूट कर पांते हैं और अभी हमारा शूट सिर्फ सौंग यहां पर शूट करें बाकि सारी मूवी गोरफूर में शूट करेंगे अब ही तक तो जितनी मूवी मैंने किया है सीखते ही आ रही हूं और आगे भी सीखूंगी अब क्या जिसक्ष करने चाहिए इस अपका नाम मेरा नाम राज हुसेन है और मैं सारे दस्तों को नमसार करता हूं और यह फिलिम जो बना रहे हैं जो हमारे परदीप सर्डायेक्टर हैं बहुत इच्छे डायेक्टर हैं उनके साथ मैंने तीन मूवी की है और तीनों मूव दूब में दिन को चुझाती है इस पिरली बार बर राम सर से हमारी मुलकात हुई थी और जितम हम प्यार की वाजी की सेट पर तो उस ताइम पहली मूवी थी हमारी है उसके बाद हमने आप 10 मूवी की है जो परदीप सर्ड के साथ में तीन मूवी है लगातार दो मराठी तो अइसा मूवी बनेगी जो अगर अगर ठेटर में पोचता है तो पब्लीक बीर बन जाए है एक जग है। बड़ी बजट मुवी बनता है तो उसमें भीर बनती है वैसे यह मुवी में एदम दर्शों की भीर लगी वो कहानी है वो इस्टोरी है वो हर चीज है मुवी में और बड़े-बड़े इस्टार है जो आप मनोच पांडे जी है हमारे क्या गाता सुरिया सरमा जी है मधू जी ह अपांशाजी है और पांचाले मोगी दिया अभी उसके सॉम बातिया तो दर्शों स क्या कहना जाएंगे जैसे अभी तक सारे आर्टिस्टों को बहुत सारा प्यार दिया है आप लोगों ने और बहुत उचे लेबल पर पुचा है जैसे मुझे भी बहुत सारा प्यार करो उनको धेशारी शुबकामना के लिए और हमलोग भी उनके उनको सपोर्ट कर रहे हैं और कोशिश है अगर वो फरस्ताइम आए हैं तो फिर सक्सेस हुए हूंगे अब दिहनेशनल लाल यादावजी को धेशारी शुबकामना हैं और हम सब आपके साथ हैं और आपको हमेशा सपूर करें। क्यों जो आजमगर जहां से उठें इस्टाइन और उनके जो अपजी है जो यह पला रहेगा यह तो टकर गई रहेगा आप तो वह तो मद कौन कैसा करता है मर हमारी दिल से तमन आए कि निरवाजी आए